जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत आपका today breaking news headlines के अंतर्गत। जी हां दोस्तों, आज हो गई है अट्ठाईस सितंबर शनिवार। आइए बात करते हैं कर्ज माफी के लिए सौ करोड़ की मंजूरी के साथ राजस्थान के किसानों को तीन बड़ी राहत की खबरें। जी हां दोस्तों, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने राजस्थान कृषक माफी योजना दो हजार उन्नीस के लिए बुधवार को सौ करोड़ रुपए का अतिरिक्त बजट आवंटित करके प्रस्ताव की मंजूरी प्रदान की है। अशोक गहलोत निर्णय से किसानों को दीर्घकालीन कृषि ऋण माफी योजना का लाभ मिल सकेगा। साथ ही किसानों की रहन रखी गई भूमि मुक्त होकर पुनः उसके नाम पर दर्ज हो सकेगी। जी हां दोस्तों, मुख्यमंत्री ने कर्ज माफी के लिए अतिरिक्त बजट के साथ ही बुधवार को नर्मदा नहर परियोजना को पूर्ण करने के लिए राज्यांश के रूप में एक सौ तिरासी पॉइंट नब्बे करोड़ रुपए सहित दो सौ सैंतालीस करोड़ पैंतालीस लाख के अतिरिक्त प्रावधान को मंजूरी दी है। सी एम की इस स्वीकृति के बाद त्वरित सिंचाई के लाभ का कार्यक्रम तथा सिंचित क्षेत्र विकास एवं जल प्रबंधन के तहत केंद्रीय सहायता के रूप में एक सौ सैंतालीस करोड़ रुपए भी राजस्थान को प्राप्त होने का रास्ता साफ हो गया है। और इसी बीच सी एम अशोक गहलोत ने बुधवार को टिड्डी से बर्बाद हुई फसलों को सर्वे करवाकर एन डी आर एफ के नियमों के तहत प्रभावित किसानों को मुआवजा देने के निर्देश दिए हैं। सी एम अशोक गहलोत ने सी एम ओ को टिड्डी नियंत्रण को लेकर कृषि और आपदा राहत के अफसरों की बैठक ली। बैठक में सी एम ने अफसरों की टिड्डी नियंत्रण और मौजूदा स्थिति का फीडबैक लिया। वहीं दोस्तों, दूसरी बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है मोदी सरकार द्वारा मध्य प्रदेश में किसानों के लिए फसल बीमा योजना को लेकर सरकार ने बड़ी राहत दी है। बारिश थमने का नाम नहीं ले रही है। दूसरी तरफ किसानों को सोयाबीन के खेतों में अतिवृष्टि के कारण सड़ गलकर फसल अंकुरित हो चुकी है। कई किसानों ने सोयाबीन की कटाई शुरू कर दी है। इस मान से उत्पादन में कमी के साथ ही सोयाबीन की गुणवत्ता पर भी भारी असर पड़ा है, जिस कारण से उन्हें सही भाव से नहीं बिक पाएंगे। इस कारण अब मोदी सरकार बीमाधारी किसानों को हल्का सर्वे आधार पर पात्र मानकर लाभ देने की बात कही है। अगर आप भी पाँच छह किसान अगर एक ही हल्के से शिकायत करते हैं तो उसका हल्का सैंपल किया जाकर नुमाइंदगी का बीमाधारी किसान को पात्रता अनुसार लाभ मिलेगा। जिले में नब्बे हजार से अधिक किसानों को फसल बीमा दे ताकि जिले में नब्बे हजार किसानों से अधिक ने प्रधानमंत्री बीमा फसल करवा रखा है। इस मान से अगर सभी शिकायत करेंगे तो पाँच छह माह का बहुत ही लग जाएगा। और ऐसी स्थिति में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंतर्गत प्रावधान के मध्य सीजन में ऐसी कोई आपदा होती है जैसे जल भराव, बाढ़ जैसी स्थिति निर्मित होती है तो स्थिति के मार्गदर्शी निर्देशों के अनुरूप अधिसूचना जिला कलेक्टर द्वारा जारी की गई है। वहीं एक और बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है, देश में एक अक्टूबर से बदल जाएगा आपका ड्राइविंग लाइसेंस। जी हाँ दोस्तों, देश के इन दिनों चारों तरफ किसी एक विषय का सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है, वो विषय है ड्राइविंग लाइसेंस यानी कि मोटर व्हीकल एक्ट। जी हाँ दोस्तों, दरअसल इसके लागू होने के बाद यातायात नियमों में तोड़ने वाले लोगों को हजार से लेकर लाखों रुपए तक का चालान काटे जा रहे हैं। इसी बीच बता दें कि नियम नियम पूरे देश में एक अक्टूबर से लागू हो जाएंगे। दरअसल इसके बाद आपको अपना ड्राइविंग लाइसेंस अपडेट कराना होगा। बता दें कि गाड़ी का रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट यानी कि आर सी के साथ ड्राइविंग लाइसेंस कानूनी रूप से जरूरी है। हालांकि अब ड्राइविंग लाइसेंस और आर सी दोनों का रूप रंग बदल जाएगा। राज्य में ड्राइविंग लाइसेंस और आर सी का फॉर्मेट अलग अलग होता है। यही नहीं, इसके अलावा अलग अलग राज्यों में नियम अलग अलग होते हैं। इसके लिए अब सभी राज्यों में एक जैसे होंगे, यानी कि पूरे देश में एक जैसा लाइसेंस और एक जैसी आर सी होगी, यानी डी एल और आर सी का रंग एक ही जैसा होगा। सरकार ने इसे लेकर नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। दरअसल नोटिफिकेशन के मुताबिक डी एल और आर सी में जानकारियां एक जैसी और एक ही जगह पर होगी। वहीं दोस्तों एक और बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है मुख्यमंत्री परिवार समृद्धि योजना के बारे में। सब कुछ जानकर आप भी पा सकते हैं छह हजार रूपए की पेंशन। जी हां दोस्तों, हरियाणा के लोगों को सामाजिक सुरक्षा प्रदान करने के उद्देश्य से सरकार ने इक्कीस अगस्त दो हजार उन्नीस को मुख्यमंत्री परिवार समृद्ध योजना की शुरुआत की थी। मुख्यमंत्री परिवार समृद्धि योजना एक योजना न होकर केंद्र सरकार द्वारा शुरू की गई छह योजनाओं का संकल्प है, जिस उद्देश्य से हरियाणा राज्य के निवासियों को कल्याण करना है। इस योजना के तहत लाभार्थी परिवार को प्रति वर्ष छह हजार रूपए मिलेंगे। हरियाणा सरकार ने यह योजना उन लोगों को सशक्त बनाने के लिए शुरू की है जो विकास के पैमाने पर आज भी पिछड़े हुए हैं। इस योजना का लक्ष्य गरीबी रेखा से नीचे आने वाले छोटे व मध्यम व्यवसायी जिसकी पारिवारिक सालाना आमदनी एक लाख से अस्सी हजार रूपए या दो हेक्टेयर जमीन है। इसी बीच हरियाणा सरकार द्वारा लागू की गई इस योजना का उद्देश्य आर्थिक रूप से पिछड़े और गरीबी रेखा से नीचे वाले लोगों को आर्थिक वित्तीय स्थिरता सुनिश्चित करना है। इस योजना का शुभारंभ हरियाणा राज्य के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर द्वारा किया गया है। हरियाणा सरकार की एक महत्वाकांक्षी योजना है जिसके तहत छह योजनाओं को अंतिम रूप दिया गया था। केंद्र सरकार द्वारा चलाई गई इन योजनाओं को पहल के तहत कवर किया जाएगा। इन योजनाओं में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना, वहीं प्रधानमंत्री लघु व्यापारी मानधन योजना, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना। एक और बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है। योगी सरकार लाने जा रही है बड़ी स्कीम, लोगों को फ्री में मिलेंगे घर। जी हां दोस्तों, योगी सरकार ने कुष्ठ रोगियों के लिए आवास के लिए कदम उठाए हैं। उन लोगों को दूरी बनाने को लेकर यह फैसला लिया गया है। यह आवास उन कुष्ठ रोगियों को मिलेंगे जिसके पास अपना घर मकान तक नहीं है। मुख्यमंत्री आवास ग्रामीण योजना के तहत इन सभी लाभान्वित किया जाएगा। इसके लिए शासन के प्रदेश सभी जनपदों को ग्राम्य विकास की सूची मांगी है, जिसके बाद डी आर डी ए विभाग ने स्वास्थ्य विभाग की सीमाओं को पत्र लिखकर जनपद में कुष्ठ रोगियों की सूची मांगी है ताकि उन जांच कराने के बाद मुख्यमंत्री आवास के लाभान्वित किया जा सके। उन्होंने जल्द से जल्द सूची देने को कहा है। वहीं प्रदेश में काफी संख्या में कुष्ठ रोगी है और रोग होने के बाद उन्हें शरीर में बदबू आनी शुरू हो जाती है, जिसके कारण लोग उनसे दूरी बनाना शुरू कर देते हैं। इसी बीच मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इसके आवास देने का फैसला किया है। शासन के ग्राम्य विकास आयुक्त ने रविंद्र नायक ने प्रदेश के सभी जनपदों को मुख्य विकास अधिकारी व डी आर डी ए विभाग के परियोजना निर्देशक को पत्र भेजा था। तो दोस्तों, मैं उम्मीद है ये जरूरी अपडेट्स आप सभी को जानने को मिली होंगी। वहीं दोस्तों, आपने अभी तक हमारे E L S news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे लाल बटन दिया है उसे सब्सक्राइब कीजिए, साथ में छोटा नन्हा सा बेल आइकन दिया उसको भी दबा दीजिए। Thank you, take care, good bye, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।